यस, आज हम क्विक रिवीजन करेंगे binomial theorem का। Binomial theorem किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और मैं आपको एक और बात बोलूंगा कि ये जो टॉपिक मैं आपको पढ़ाने वाला हूं, इस टॉपिक के एंड होने के बाद आपको बाइनोमियल ना केवल समझ में आएगा बल्कि मिनिमम टाइम के बाद आप क्वेश्चन सॉल्विंग अप्रोच भी डेवलप कर पाएंगे। एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज याद रखिएगा, ये एक ऐसा टॉपिक है जो हर जगह यूज आता है। कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो चाहे फिर वो nda का एग्जाम हो, एमसीए का एग्जाम हो, आईआईटी का एग्जाम हो, हर एक एग्जाम में एक आध क्वेश्चन आ जाता है, कभी-कभी दो भी क्वेश्चन आ सकते हैं, बट इसके concept पूरी मैथ्स में यूज होते हैं और एक सिंगल फॉर्मूले पे, सिंगल concept पर बेस्ड टॉपिक है। अच्छा टॉपिक है, समझने वाला स्कोरिंग टॉपिक है और इसको बहुत अच्छे से करना चाहिए जिससे कि आप अच्छा स्कोर कर पाए। और ध्यान रखिएगा, ये आप जो भी एग्जाम दे रहे हैं, अगर आप क्लास 11th में हैं बहुत यूजफुल रिवीजन होगा आपके लिए, nda दे रहे हैं तो भी, आप जेई दे रहे हैं तो भी, एमसीए दे रहे हैं तो भी, यानी हर जगह आपको काम आएगा। मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट concept के साथ एक क्विक रिवीजन करवाऊंगा जिससे कि ये आपका टॉपिक कम टाइम में ना केवल रिवाइज हो जाएगा बल्कि आप क्वेश्चन सॉल्व को सॉल्विंग टेक्निक भी डेवलप कर पाओगे। अब जैसे मैंने एक क्वेश्चन लिखा है, the coefficient of x power 99 in the expansion of, कई बार इस तरह के क्वेश्चन मिलते हैं, इसमें और भी टाइप बताऊंगा, पर पहले एक बेसिक क्विक एंड फास्ट हम उसका रिवीजन कर लें। केवल आपको एक सिंगल फॉर्मूला याद रखना है, वो है a plus B की होल पावर n का। बाई मतलब होता है टू, टू टर्म के एक्सपांशन को हम binomial theorem बोलते हैं। जब आपको a plus B का होल स्क्वायर करना है तो आपने याद किया, क्यूब करना है तो भी आपने याद किया, पर जब पावर्स बढ़ने लगती है तो हमें प्रॉब्लम आती है, तो हम इस समय binomial theorem एक्सपांशन का यूज करके क्वेश्चंस को इजीली सॉल्व कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको कवर करवाऊंगा, ना तो कुछ कॉम्प्लिकेशंस होगा, ना आप उलझेंगे, ना कंफ्यूज होंगे। कई बार क्या होता है, हम चीजें पढ़ते जाते हैं पर पढ़ने के साथ साथ हमारा कंफ्यूजन क्रिएट होने लगता है। मैं अपनी तरफ से हमेशा कोशिश ये करता हूं कि मैं आपको इस ढंग से पढ़ाऊं कि आपका ना तो कंफ्यूजन हो, ना आपको कोई प्रॉब्लम जाए इस टॉपिक में या कोई भी टॉपिक में। चलिए, तो a plus B की होल पावर n की बात करें तो जैसे आप यहां लिखते हैं a square plus two a b plus b square, या यहां पर लिखते हैं a plus B का क्यूब मान लीजिए लिखिए तो a cube plus three a square b plus three a b square plus b cube, yes और नो। आप अगर एक बात नोटिस करें तो a की पावर टू है, यहां पर ए बी की पावर का सम भी टू है, यहां पर b की पावर टू, यहां पर देखें तो थ्रू आउट पावर थ्री होगी। अगर a plus B की होल पावर हम फोर लिख रहे होते तो a पावर फोर, अब ये फोर ए क्यूब बी कैसे लिखा? ऑब्वियसली लॉजिक तो आपको समझ में आता है कि अगर हम इस फैक्टर को चार बार मल्टीप्लाई करेंगे तो जो रिजल्ट आएगा वो रिजल्ट मैंने यहां लिखा है, समझना। कई बार binomial theorem बनी कैसे होगी, क्या उसका ओरिजिन है, वो समझे हम। तो ऐसा हमने चार बार तो लिखा ही होगा।
फिर उसके बाद जो रिजल्ट निकल के आता है वो ये है, plus six A square B square plus four A B cube plus B power four. Yes और नो? तो इसका मतलब ये हुआ, अब ये जो है ना ये कहलाते हैं बाइनोमियल कोफिशिएंट्स। पर आप एक चीज नोटिस करो कि पूरी थ्योरम में थ्रू आउट पावर का सम फोर है और जो भी पावर है उससे एक टर्म ज्यादा है, है ना। जैसे फोर पावर है तो देखिए कितने टर्म मिले, one two three four five, three power है तो फोर टर्म, टू पावर है तो थ्री टर्म, तो एन पावर है तो क्या मिलेगा, तो ये ऐसे स्टार्ट होता है, N C zero A power N plus N C one A power N minus one B plus N C two A power N minus two B square plus N C three A power N minus three B cube, ऐसे चलता जाएगा। एक ए की पावर देखो आप डिसेंडिंग कम हो रही है और बी की पावर असेंडिंग इंक्रीज हो रही है, और बीच में कहीं पे भी जब एंड होगा तो लास्ट होगा N C N A power zero B power N, right. यहां पर भी आप चाहते तो A power N B power zero लिख सकते थे। अब ये जो लिखा है ना N C zero N C one N C two N C three N C four, ये जो है, ये जो सब हैं ये कहलाएंगे बाइनोमियल कोफिशिएंट, ठीक है। N C zero N C one N C two N C three ये सब कहलाएंगे बाइनोमियल कोफिशिएंट। और यहां पर एक बात याद रखिए, एनसीआर आपको पता है क्या होता है, फैक्टोरियल एन अपॉन, जब भी कभी पढ़ो, मैं आप सबको बोलूंगा ये रिवीजन जैसा चल रहा है, एग्जाम टाइम आ रहा है, फर्स्ट टाइम भी पढ़ रहा हो तो भी आपके लिए बहुत यूजफुल सेशन है। आप जब भी पढ़ाई करो तो हमेशा एक रूल हमेशा अप्लाई करो कि पहले ब्लैंक पेज पे जो आता है वो लिखो, एंड then उसके बाद, उसके बाद फिर ये सोचो कि अब मैं इसके क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करूंगा। तो पहले पूरी एक समरी बना लेना चाहिए जिससे कि हम अपने आप को असेस कर पाए कि हमें क्या आता है और क्या नहीं आता। ये हर दिन की एक आदत डालो आप लोग। यस, तो अब एन सी जीरो कितना होता है, N C zero one, N C N B कितना होता है वन, है ना। तो ये एनसीआर का फॉर्मूला आप लोगों ने पढ़ा है। कुछ इसमें एनसीआर की प्रॉपर्टीज होंगी, यानी कॉम्बिनेशन की प्रॉपर्टीज आपको यहां पर यूज होंगी जो आपको ध्यान रखनी होगी। बाकी चैप्टर में दिक्कत नहीं आएगी, तो एक बार छोटी बहुत ही प्रॉपर्टी तो मैं भी रिवाइज करवा दूंगा। तो अब इसमें देखें तो एक बात याद रखिएगा, एनसीआर इक्वल टू होता है एनसी एन माइनस आर। ये काफी इंपॉर्टेंट concept है। अगर मैं बोलूं टेन सी थ्री किसके इक्वल होगा, टेन सी सेवन के। इसीलिए जो इक्विडिस्टेंस टर्म होते हैं, इसीलिए जो इक्विडिस्टेंस टर्म होते हैं उनकी वैल्यू सेम होती है, यानी फर्स्ट और last, second, second last, third, third last, fourth, fourth last, इनकी वैल्यू आप कभी भी देखेंगे तो आपको इक्वल मिलेगी। तो इस तरह से अगर आप ध्यान दें तो जैसे ये आ गया, या आपसे कभी बोला जाए ट्वेल्व सी फोर तो वो किसके इक्वल होगा, ट्वेल्व सी एट के। यस और नो। ट्वेंटी सी इलेवन किसके इक्वल होगा, ट्वेंटी सी नाइन के।
अब एक चीज समझिएगा, ये जो फॉर्मूला है इसको हम थोड़ा सा समझें तो यहां पर ये आ गया, तो इसका मतलब ये हुआ कि इसको आप लिख सकते हो N C zero one B power zero one, तो पहला टर्म ए पावर एन से स्टार्ट होता है। बस दो तीन मिनट बाद हम सीधे क्वेश्चंस अप्रोच पे आएंगे। B N C two N minus two, तो बी स्क्वायर, ऐसे बीच में हम एन सी आर भी लिख सकते हैं, इसे आगे चल के जनरल टर्म बोलते हैं, and last term is B power N. ये एक सिंगल फॉर्मूला आपकी बाइनोमियल की सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकता है। इसे हम बोलते हैं first term, second term, third term, ऐसे चलेगा। तो ये देखिए, ये फर्स्ट टर्म है, ये सेकंड है, ये थर्ड है, तो ये कौन सा टर्म होगा? Obviously R plus one term. क्या हो जाएगा? N C R A power N minus R B power R. अब <coughs> आगे चल के सारे क्वेश्चन हम इसी से करेंगे। अभी सीधे दो मिनट बाद हम क्वेश्चंस पे भी आ रहे हैं। सेशंस को पूरा स्टार्टिंग से एंड तक देखो, अच्छे से समझो। अब मान लो यहां पर माइनस होता तो क्या होता? अगर माइनस होता तो सिंपली जहां पर b की पावर ऑड है वहां माइनस आ जाता, तो a power n minus n C one n minus one b n C two n minus two b square ऐसे चलता, minus n C three n minus three b cube and so on. अब आपको एक और इंपॉर्टेंट चीज याद रखनी, कभी-कभी इसको ये भी काफी काम आएगा आपके। तो ये two times of even term a power n n C two n minus two b square ऐसा चलेगा, और अगर इसी को माइनस कर देंगे तो two times of odd term. अब मैं आपको क्वेश्चन के साथ इसके concept समझाऊंगा तो आपको समझ में भी आएगा और आप क्वेश्चंस भी इजीली सॉल्व कर पाएंगे। चलिए तो देखते हैं कुछ क्वेश्चंस। देखिए, अगर मैं सबसे पहले बात करूं कि जैसे ये क्वेश्चन दिया x minus one, x minus two, x minus three up to x minus hundred, आपसे पूछा है coefficient of x power nine. कई बार ऐसा क्वेश्चन आता है x plus one, x plus three, x plus five into x plus one ninety nine, find, ये भी हो सकता है फाइंड x power ninety nine. हो सकता है क्वेश्चन ऐसा आ जाए x plus two, x plus four, x plus six up to x plus hundred, find x power forty nine. इस तरह के क्वेश्चंस आप देखोगे तो अक्सर आपको एग्जाम में मिलेंगे।
बहुत ही सिंपल टेक्निक पे बेस्ड क्वेश्चन होते हैं। एक बार concept बना लोगे आगे तक की प्रॉब्लम खत्म। आप देखोगे इस तरह के क्वेश्चन आपको जेई मेंस में मिलेंगे, nda में मिलेंगे, मतलब जो भी एग्जाम दे रहा हूं उनमें मिलेंगे। अब देखो अगर यहां पर ध्यान दूं तो सबसे पहले एक चीज समझना, इसका concept किस पे बेस्ड है वो समझ लीजिए। इसमें तीन चीजें आप बिना किसी ज्यादा प्रॉब्लम के फाइंड कर सकते हो। कौन कौन सी थ्री वो बता देता हूं। एक x की सबसे बड़ी पावर, एक उसकी नेक्स्ट पावर और एक कांस्टेंट टर्म। ये तीन चीजें आप बहुत जल्दी बता सकते हैं। कैसे? अब जैसे मैं आपसे बोलूं, अब इसको छोटे से एग्जांपल से समझूं, यही पढ़ने का तरीका होना चाहिए। मान लो ये लिखा होता तो मैं एक चीज अभी से बोल सकता था कि पहला टर्म एक्स क्यूब आता, अगला टर्म एक्स स्क्वायर के साथ इन दो तीनों का addition three plus two five plus one six, यानी सिक्स। एक्स के साथ क्या आता वो अलग बात है, और कांस्टेंट टर्म में लिख सकता था इनका मल्टीप्लाई सिक्स। मान लीजिए, अब समझना मेरी बात, जैसे x plus two, x plus three, x plus five, x plus nine, ये चार फैक्टर है। मैं आपसे बोलूं तो इसमें x की पावर फोर आप एक बार में लिख सकते थे क्योंकि x x x का मल्टीप्लाई होगा। इसके बाद x क्यूब का जो टर्म है वो हम बता सकते थे। कैसे? वो कांस्टेंट के एडिशन से मिलेगा, तो two plus three five plus five ten plus ये नाइनटीन ही होगा। अब आप मल्टीप्लाई करके देख लो। अब स्क्वायर में क्या आएगा वो भी बता सकते हैं इजीली, पर उसमें टाइम लग सकता है। और कांस्टेंट टर्म बता सकते हो, कांस्टेंट होगा two into three into five into nine, like this. यानी अगर आप बिना किसी, क्योंकि मैं आपको इन क्वेश्चंस के लिए ले जा रहा हूं, इनके लिए नहीं, इसमें तो आप स्क्वायर वगैरह भी बता लो, इसमें पर क्या होगा कि बाकी टर्म के लिए काफी टाइम लग जाएगा। तो लॉजिक बिल्कुल क्लियर रखिए कि हाईएस्ट पावर के बाद का टर्म ही एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है और वो आप बहुत इजीली बता सकते हैं। वो क्या होता है? सम ऑफ, हमेशा याद रखिए सम ऑफ कांस्टेंट टर्म, उसके नेक्स्ट वाला, यानी आप इसको करके देखेंगे आपको वही रिजल्ट मिलेगा। तो जैसे मैंने ये तीन क्वेश्चंस लिखे, अगर मैं केवल इस क्वेश्चन के बारे में बात करूं तो मुझे ये पता है पहला आएगा एक्स पावर हंड्रेड क्योंकि टोटल हंड्रेड फैक्टर है। दूसरा आएगा एक्स पावर 99। मैंने माइनस क्यों लगाया जरा ध्यान दीजिए, क्योंकि इनमें सब में माइनस आया हुआ है इसलिए माइनस लगाया। क्या क्या आ जाएगा? वन, फिर इसमें टू, फिर इसमें थ्री, फिर इसमें फोर, फिर इसमें हंड्रेड। इसके बाद वाले टर्म में आपको दिक्कत हो सकती है 88, और एक कांस्टेंट टर्म आप बता सकते थे इजीली सबसे आखिरी में, जो कि होता इनका मल्टीप्लाई। ये निगेटिव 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 है, सब निगेटिव है और हंड्रेड फैक्टर है तो पॉजिटिव, तो ये होगा one two three up to hundred. आपने एक नई चीज और सीखी कि कांस्टेंट भी पूछे तो बता सकते हो। अगर कांस्टेंट टर्म पूछा होता तो आप बोलते वन से हंड्रेड तक को फैक्टोरियल हंड्रेड, राइट। और यहां पर अगर हम देखें तो ये मिल गया one plus two plus three plus four up to hundred. अब यहां पर आपको थोड़ा सा ये याद रखना चाहिए, सिग्मा एन क्या होता है? सम ऑफ एन टर्म।
N n plus one by two. Sigma n square क्या होता है? One square two square up to n square, n n plus one two n plus one. ऐसी सब चीजें याद होना चाहिए। जब हम कोई एग्जाम देते हैं ना कॉम्पिटिटिव, हमें अपने आप को पूरी तरीके से तैयार करके जाना चाहिए। यानी अगर आप पॉजिटिवली हर तरीके से तैयार हैं तो आपके एग्जाम में कभी ऐसा नहीं हो सकता कि आप स्कोर ना कर पाए। अब sigma n cube, this is one cube, two cube up to n cube, this is n, n plus one का स्क्वायर बाय फोर। अब ये क्या है? ये सिग्मा एन है। तो सिग्मा एन क्या होता है? N n plus one by two, hundred, hundred and one by two, right. ये कैंसिल फिफ्टी टाइम्स, तो ये कितना आ गया? माइनस तो वो तो माइनस उधर है, तो ये आ गया कितना बताइए? फाइव जीरो फाइव और एक और जीरो। पर इसके आगे निगेटिव लगा है तो एक्स पावर 99 का कोफिशिएंट क्या हुआ? Minus five zero five zero. ये एक ऑप्शन दिया हुआ था, ये करेक्ट हो गया। वैसे आपको दो चीज समझ में आ गई थी, सब निगेटिव आना तो ये दो पॉजिटिव आंसर तो नहीं होने वाले थे, तो ये दो कम हो गए। अब उन दो में से कोई एक आंसर देना था। तो कई बार हम अगर लॉजिकल तरीके से पढ़ाई करते हैं, अगर हम कंसेप्चुअल तरीके से पढ़ाई करते हैं, तो मैं आपको एक चीज बिल्कुल श्योरली बोल सकता हूं, एब्सोल्युटली, कि आपको केवल इतना सा एक काम करना होगा, वो ये कि क्या बोला है और उस जैसे चार पांच छह क्वेश्चन और बनाने की कोशिश करो, आपसे खुद बनने लगेंगे, ऑप्शंस कम होने लगेंगे। मतलब जितना लॉजिकल तरीके से पढ़ाई करोगे उतना उसका बेनिफिट मिलेगा। अब देखो जैसे ये एक क्वेश्चन दिया है, इसको भी समझते हैं कि इसको कैसे करेंगे। मान लो ये बोला होता, अब देखिए इसमें क्या है वन थ्री फाइव, अब इसमें भी वन नाइनटी नाइन तक गए, यानी कितने फैक्टर होंगे? ऑब्वियसली हंड्रेड फैक्टर, और टर्म है वन थ्री फाइव, तो x की पावर हंड्रेड के बाद का जो टर्म होगा वो ये होगा, और वो होगा one three five seven up to one ninety nine. Yes और नो? वन नाइनटी नाइन। अब ये ऑड की सीरीज है, वन थ्री फाइव सेवन, ऑड की series up to n term तक हो तो इसका समेशन होता है एन स्क्वायर। इवन की सीरीज हो टू फोर सिक्स एट तो इसका समेशन होता है एन, एन प्लस वन। तो ये ऑड की सीरीज है और कितने टर्म है? ऑब्वियसली हंड्रेड टर्म। तो सीधा सीधा x पावर 99 में क्या आएगा बोलो? हंड्रेड का स्क्वायर, यानी आप ऐसा भी बोल सकते हैं coefficient of x power 99 is, क्या लिखते हैं बेटा? वन टू थ्री फोर। ये भी तरीका हो सकता था। एक और मैंने क्वेश्चन देखे और सब क्वेश्चन आपके सामने बनाए। क्वेश्चन की फ्रेमिंग, पढ़ने का तरीका थोड़ा सा बदलो कि आपसे खुद क्वेश्चन बने, आप खुद क्वेश्चन बनाए। एक क्वेश्चन एग्जाम में आया है और चार क्वेश्चन कैसे डेवलप कर सकते हैं, ये कोशिश हमेशा करनी चाहिए। जैसे ये अगला क्वेश्चन मैं देखूं तो देखिए अगले क्वेश्चन में क्या बोला है, X power one, x power वो x plus one, x plus three, x plus five up to, अच्छा वो इवन वाला था वो लेते हैं, वो ऐसा था x plus two, x plus four, x plus six, x plus eight up to x plus मान लो हंड्रेड। सबसे पहले क्वेश्चन आता है टोटल कितने क्वेश्चन रहे होंगे, टोटल कितने क्वेश्चन रहे होंगे। तो आप बोलोगे one two three fifty term है तो एक्स पावर फिफ्टी, उसके बाद क्या आएगा फोर्टी नाइन, तो क्या क्या मिलेगा बोलो two four six eight up to hundred. ये इवन की सीरीज है और कितने टर्म है फिफ्टी, तो fifty into fifty plus one, then fifty into fifty one, multiply करें फाइव ट्वेंटी फाइव एंड जीरो, ये आ गया। यानी जब भी अब इस तरह के क्वेश्चंस आए तो आप x की हाईएस्ट पावर के बाद वाला टर्म इजीली बता सकते हैं केवल कांस्टेंट टर्म के एडिशन से। अब आप खुद भी फ्रेमिंग करेंगे तो आपसे क्वेश्चंस हो जाएगा। ओके, नोट कर लो ये क्वेश्चन। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्या इस तरह के क्वेश्चंस भी एग्जाम में आते हैं, ये आपके एग्जाम का ही क्वेश्चन है। In the expansion of root x plus one upon three x square की whole power ten, then the value of constant term, right, then the value of constant term. क्या करेंगे देखिए, सिंपल सा लॉजिक है इसमें, आप बहुत ध्यान, अच्छे से ध्यान दीजिए कि ये रूट एक्स है, ये one upon three x square की होल पावर टेन है। कांस्टेंट टर्म पूछा, इसकी पहले ट्रिक बताता हूं। कांस्टेंट टर्म मतलब होता है इंडिपेंडेंट टर्म, मतलब जिसमें एक्स की पावर जीरो हो। अब अगर आप मेथड से करो तो आप मानोगे कि let T R plus one term is constant term, या कभी आपसे कभी इसमें पूछा जाए coefficient of x power six, ऐसे खुद बनाना सीखो, या कभी आपसे पूछा जाए coefficient of eight power x power eight, coefficient of x power minus two, ऐसे कोई भी क्वेश्चन हो सकते हैं। अगर अकॉर्डिंग टू मेथड जाओगे तो आपको T R plus one term से करना है कि let T R plus one, अभी मैं इसकी ट्रिक बता रहा हूं आपको बहुत ही सिंपल, कि T R plus one term is constant term, और आप इसको T R plus one term लिखेंगे, पर पहले concept बनाइए फिर आपको खुद समझ में जाएगा। तो आप लिखते हैं टेन सी आर रूट एक्स की power ten minus r one upon three x square की पावर आर, मतलब अल्टीमेटली आप ऐसा कुछ लिखते हैं टेन सी आर एक्स की power ten minus r by two one upon three की पावर आर और एक्स की पावर माइनस टू आर। ये समझा इसलिए रहा हूं कि कभी एग्जाम में आप कुछ चीज भूल जाएं, कंफ्यूजन हो, कोई मिस्टेक हो रही हो तो वो समझना है, क्योंकि इसकी ट्रिक कहां से आई है वो भी समझना जरूरी है। अब देखिए ये कितना हो गया, ये हो गया ten C R x की पावर, इसका एलसीएम ले लोगे तो माइनस फोर आर, तो ten minus five r by two and one upon three power r, यहां तक लिख के छोड़ दो। अब जैसे आपसे इंडिपेंडेंट टर्म पूछा है तो इसको जो भी पूछा जाए, जो भी पूछा जाए independent term, coefficient of x square, coefficient of x cube, जो भी आपसे पूछा जाए, सबका एक ही लॉजिक है, और वो लॉजिक है सिंपल कि इसको कंपेयर कर दो। तो आपने क्या करा, ten minus five r by two को जीरो से कंपेयर किया, तो आर कितना आ गया, टू। अगर मैं आर की जगह यहां टू रख दूं, लॉजिक से समझना, आर की जगह टू रख दूं तो टेन सी टू, एक्स की पावर देखो अपने आप ही कितना हो जाएगा जीरो और वन अपॉन नाइन, ये हो गया third term. Ten C two कितना होता है, ten into nine upon two, और ये नीचे एक नाइन और है, ये नाइन से नाइन ये कैंसिल, तो क्या आ गया फाइव। देखो ये दिया हुआ था फाइव, करेक्ट आंसर आ गया फाइव। ये तो हुआ लॉजिक। अब इसी क्वेश्चन का मैं आपको एक शॉर्ट अप्रोच भी बताता हूं जिससे आप क्वेश्चन बहुत कम समय में कर पाएंगे। क्या है शॉर्ट अप्रोच, देखिएगा कि आपने बोला लेट, आपने कहा लेट, मतलब सपोज ऐसा लिख लें, a x power p plus b x power q whole power n, coefficient of coefficient of x power z in the expansion of. तो अब आप ये जनरल concept हमेशा याद रखना, coefficient of x power z in the expansion of a x power p plus b x power q whole power n. यहां प्लस माइनस कुछ भी होता है, एक ही concept है। तो आप लिखते हैं z equal to n minus, ध्यान देना, n minus r into p plus q r, यहां से आपको मिलेगा r, और वो r आप इसमें पुट करेंगे टी आर प्लस वन में, तो आपको टर्म मिल जाएगा। इसी एग्जाम्पल से उसको हम समझते हैं या इसी एग्जाम्पल से हम उसको वेरीफाई करते हैं। कैसे करेंगे वेरीफाई बताता हूं। सबसे पहले जो दिया हुआ क्वेश्चन था वो ऐसा था, x का power half plus one upon three x का power minus two whole power ten. क्या बोलूंगा मैं, पहले तो कोफिशिएंट क्या बोला है, कांस्टेंट टर्म पूछा है, कांस्टेंट टर्म पूछा तो जीरो से इक्वेट कर दो, तो zero equal to n minus r into p, ध्यान देना जो मैं वर्ड बोल रहा हूं, प्लस क्यू आर, क्यू कितना है माइनस टू इंटू आर। आप पहले ये नोटिस करो ये सॉल्व होके क्या आया, ten minus five r by two, देखिए यही मिला। यहां पर जीरो लिखना जरूरी नहीं है, जेड भी लिखा होता तो भी चलता, पर ये सेम रिजल्ट बना, इसलिए मैंने आपको पहले concept बताया। अब ट्रिक भूल गए तो भी दिक्कत नहीं, और भूलोगे नहीं आप, क्योंकि concept के बाद ट्रिक कभी भी कोई बच्चा नहीं भूलता। तो अब ये हो गया, देखो अब आपको जीरो से इक्वेट करना था, आर की वैल्यू मिल गई कितनी, टू, आर मिल गया टू, तो टर्म हो गया थर्ड। आप अब जैसे ये फॉर्मूला सीखा, चार पांच दस क्वेश्चन कर लो, उससे क्या होता है कि जब आप ऐसा करते हैं तो आपके अपने आप लॉजिक बन जाते हैं। मान लो मैं आपसे बोलूं कि ऐसा क्वेश्चन होता, x square plus one upon x cube की power sixteen, find कोफिशिएंट ऑफ, अब हम कुछ भी करते हैं, कोफिशिएंट ऑफ एक्स पावर 10, तो क्या करते आप लिखते, देखो पहले क्या लिखते, 10 पूछा है तो 10 equal to n minus r into p plus Q R, ये ऊपर चला जाएगा माइनस इंटू आर, ये हो गया। फाइनली कितना, 10 इक्वल टू 32, ये 16 था, 32 माइनस ऑफ फाइव आर, तो five R equal to 22, R आ गया 22 बाय 5, यानी 4 पॉइंट समथिंग, यस और नो। अब कभी भी याद रखो आर की वैल्यू अगर कभी फ्रैक्शन में आ जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, आर की वैल्यू अगर कभी फ्रैक्शन में आ जाए तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, बट आर की वैल्यू फ्रैक्शन में नहीं हो सकती क्योंकि आर किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, टर्म को। तो अगर आर टर्म को रिप्रेजेंट कर रहा है तो ये फ्रैक्शन वैल्यू हम नहीं कंसीडर करेंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आर की वैल्यू ये आई फ्रैक्शन में आई तो कोफिशिएंट ऑफ एक्स पावर 10 इसमें पक्की बात है जीरो माना जाएगा। जब भी आर फ्रैक्शन में आए तो ये समझ जाओ कि वो टर्म का कोफिशिएंट जीरो है। अब मान लो इसी क्वेश्चन में थोड़ी देर के लिए, इसी क्वेश्चन में मैं आपसे बोलता फाइंड कोफिशिएंट ऑफ, फाइंड इसी क्वेश्चन में find coefficient of x power 12, तो क्या होता, तो एक्स पावर 12 बोला तो आप 10 के प्लेस पे देखिए यही की चीज रहेगी, आप 12 से कंपेयर करेंगे, 12 इक्वल टू क्या बोलो, n minus r into p plus Q R, ऐसा लिखा करो। 12 equal to 32 minus five R, five R equal to 20, then r equal to 4, तो कौन सा टर्म हुआ, फिफ्थ टर्म, मतलब 4 प्लस 1 ऐसे लिखोगे। अब वो क्या हो जाएगा, सिक्सटीन सी फोर खत्म, ये आ गया कोफिशिएंट। यानी आपसे एक्स की पावर 12 का कोफिशिएंट बोला है, आप बोलते हैं sixteen C four. Is that clear? आपसे खुद क्वेश्चन बनने लगेंगे बिना किसी प्रॉब्लम के, अगर आप सही और प्रॉपर टेक्निक से पढ़ रहे हैं तो। कई बार हम अपनी सही टेक्निक को फॉलो नहीं करते, इसलिए प्रॉब्लम आती है। तो आपको इस एक चीज के लिए थोड़ा सा तैयार होना चाहिए कि कैसे भी क्वेश्चन आ जाए किसी भी तरह के। मान लो क्वेश्चन है two x square plus one upon five x power four whole power eighteen point, चलो कांस्टेंट टर्म ही लेते हैं या इंडिपेंडेंट टर्म, क्या होता अब आप बोलते हैं zero equal to n minus r into p plus Q R, ये ऊपर चला गया तो माइनस फोर इंटू आर, ये हो गया कितना zero equal to thirty six minus two r minus four r, तो six r equal to thirty six, then r equal to six, r six आ गया तो कांस्टेंट टर्म हो गया सेवन, क्या आ जाएगा एटीन सी सिक्स, टू की पावर ट्वेल्व, खत्म।
यानी अब आपसे क्वेश्चन खुद इजीली होने लगेंगे। और याद रखिए प्लस माइनस से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर माइनस होता तो बस केवल अगर वो टर्म ऑड होता पोजीशन पे तो माइनस आता। तो ये एक तरीका हुआ। एक और आपने टाइप सीखी। ऐसे एक एक पोर्शन को अगर अच्छे से कवर करो तो कोई रीजन ही नहीं है कि आप किसी भी एग्जाम में अच्छा परफॉर्मेंस ना करो। परफॉर्मेंस की प्रॉब्लम ही वहां आती है जब हम concept बना के प्रॉपर तैयारी नहीं करते, मिसगाइड होते हैं, कंफ्यूज होते रहते हैं, एंड नहीं करते सिलेबस को, सिंपल वे में सॉल्व नहीं करते। ये एक चीज आपको थोड़ी सी अपने अंदर चेंज लानी है।